नमस्कार मैं हूँ प्रशान्त भार्दवाज और आप देख रहे हैं न्यूज रूम पोस्ट गोरखपुर की गीता प्रेस को तो आप अच्छे से जानते होंगे बेहद सस्ती कीमत पर बिना किसी विज्यापन के श्रीमत भगवत गीता राम चरित्मानस और भगवत पुरान जैसे तमाम धर्म ग्रंथों के जरिए सनातन धर्म और संस्कृती का प्रचार प्रसार करने के लिए ये संस्था देश भर में मशूर है आपके घर में भी गीता प्रेस गोरकपूर में छपा कोई ना कोई धर्म गरंथ जरूर होगा या फिर आपने गीता प्रेस की हनुमान 40 जरूर पड़ी होगी गीता प्रेस बीते 100 सालों से सनातन धर्म की सेवा में जुटा हुआ है लेकिन अब जब केंदर सरकार उसकी इस सेवा को पुरुस्कृत करना चाह रही है यानि कि इनाम देना चाहती है तो कुछ राजनीतिक दलों के पेट में मरोड उठ रही है वो इस पर भी सियासत करने से बाज नहीं आ रही है क्या है पूरा माजरा यही जानते हैं इस वीडियो में दरसल प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की अध्यक्षता वाली एक जूरी ने गीता प्रेस को साल 2021 का गांधी शान की पुरुस्कार देने का एलान किया केंदरिय संस्कृती मंत्राले ने आधिकारिक तौर पर इसकी घोषणा भी की गीता प्रेस को यह पुरुस्कार अहिंसक और दूसरे गांधी वादी तरीकों से सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन की दिशा में योगदान देने के लिए दिया जाएगा प्रधान मंत्री मोदी ने गीता प्रेस को गांधी शान्ती पुरुसकार के लिए चुने जाने पर बधाई देते हुए ट्वीट भी किया उन्होंने लिखा कि गीता प्रेस ने 100 साल में लोगों के बीच सामाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तन को आगे बढ़ाने की दिशा में काफी सराहनिय काम किया है गांधी शान्ती पुरुसकार से सम्मानित संस्था या व्यक्ति को एक करोड रुपे की इनाम राशी भी दी जाती है गीता प्रेस अपनी परंपरा के मताबिक किसी भी सम्मान को स्वीकार नहीं करता हलाके संस्था की बोर्ड मीटिंग हुई जिसमें ये तै किया गया कि परंपरा को तोड़ते हुए पुरुसकार को तो स्वीकार किया जाएगा लेकिन इसके साथ मिलने वाली धनराशी गीता प्रेस नहीं लेगी कॉंग्रेस इस मामले में विफर पड़ी पार्टी ने गीता प्रेस को दिये गए गांधी शान्ती पुरुसकार का खुले आम विरूद किया कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने कहा कि ये सम्मान नहीं बलके उपद्रव जैसा कदम है ये गोड से और सावरकर को सम्मानित करने जैसा है जैराम रमेश ने अक्षय मुकुल द्वारा लिखित गीता प्रेस and the making of हिंदू इंडिया का एक कवर पेज भी साजा किया और तर्क दिया कि ये किताब बहुत अच्छी जीवनी है उन्होंने का कि लेखक ने इसमें संगठन के महात्मा के साथ तक्रार भरे संबंधों और राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक एजेंडे पर उनके साथ चल रही लडाईयों का खुलासा किया है वहीं जैराम रमेश के इस ट्वीट के बाद कॉंग्रेस पर पलटवार करते हुए बीजेपी ने कहा कि विपक्षी पार्टी गीता प्रेस से इसलिए नफरत करती है क्योंकि वो सनातन का संदेश पूरी दुनिया में फैला रही है कॉंग्रेस की तरफ से ऐसी प्रतिक्रिया वैसे जादा हैरान करने वाली बात नहीं है आपको याद होगा कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता शिवराज पार्टिल ने भगवत गीता का अपमान करते हुए कहा था कि इस गरंथ में भी जिहाद का जिक्र किया गया है राहूल गांधी विदेश जाकर कहते हैं कि मुस्लिम लीग धर्म निरपेख्ष है लेकिन गीता प्रेस उनके और उनकी पार्टी के लिए सामपरदाइक हो जाती है अब यहाँ चलते चलते आपको गीता प्रेस के बारे में भी थोड़ी और जानकारी दिये देते हैं गीता प्रेस हिंदू धार्मिक ग्रंथों की दुनिया की सबसे बड़ी पबलिशर है इसकी स्थापना उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में 29 अप्रेल 1923 को की गई थी जैदयाल गोयंका, घंशामदास जलान और हनुमान प्रसाद पोददार ने मिलकर इसकी स्थापना की थी गीता प्रेस की स्थापना का मकसद सनातन धर्म के सिध्धानतों को बढ़ावा देना था हनुमान प्रसाद पोददार गीता प्रेस की जो मैगजीन निकलती थी कल्यान उसके आज इवन संपादक भी रहे अपनी स्थापना के पांच महीने बाद ही गीता प्रेस ने 600 रुपे में प्रिंटिंग मशीने खरीद ली थी गीता प्रेस के आर्काइव में 3500 से जादा पांडूलिपियां मौजूद हैं गीता प्रेस 14 अलग-अलग भाशाओं में अब तक तक तकरीबन 42 करोड धार्मिक पुस्तके छाप चुका है जिसमें से 16 करोड 21 लाख कौपियां तो अकेले श्रीमत भगवत गीता की ही शामिल हैं इसके अलावा 11 करोड 73 लाख गोस्वामी तुल्जीदास की रचनाएं और 2 करोड 68 लाख पुरान और उपनिशद की कौपियां भी गीता प्रेस ने छापी हैं इस वीडियो में मेरे साथ फिलाल इतना ही गीता प्रेस गोरखपुर को मिले पुरुसकार और इस पर कॉंग्रेस की प्रतिक्रिया पर आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजेगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हूँ तो जरूर कर दीजेगा फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ अब तक के लिए तीजे जाज़त नमस्कार